दिवेश तिंग मुंबई से मौझूद है आर्विन दोजा भी मारे साथ जुड़ रहे हैं। दिवेश तिंग मुंबई से मिलेंगे जो की जो नाइन के सुपरविजन में जो पूरा केस है उसकी चान भी उसकी इन्वेस्टिकेशन की जा रही थी सारे डॉक्यूमेंट्स का हैंडवर उनसे लिया जाएगा जो भी स्टेट्मेंट्स थे वह उनसे मांगे जाएंगे और ट सुपरीम कोट के ओर्डर की मताबे जिवेश एक बात दोताईए जब मुंबई पुलिस इंवेस्टिकेशन कर रही थी बीते साथ दिनों के समय में ये जो इंवेस्टिकेशन होते हैं ये ओफिशल डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये किस भाशा में होते हैं अंग्रेजी में मरा जी महराष्ट में जो विटनेस स्टेटमेंट्स होंगे और जो भी मुद्दल प्राइमरी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो सारे मराखी में होंगे तो इसी के लिए और भी कुछ समय जाएगा एक ट्रांसलेटर को ढूंडा जाएगा सीबिया की तरफ से और फिर इन सारे डॉ या पंचनामा रिपोर्ट हो और टॉप से रिपोर्ट हो वो सारे ही मराखी में होंगे पीम रिपोर्ट जो है वो इंग्लिस में है पर बाकी के जो सारे डॉक्यूमेंट्स है वो आप देख सकती है मिनाक्षी टीम आगरी है आपको बता रहे हैं ये देखिये ये क्याँ लुक्त हागागा कर देखियर धाया कि अ कि अ मिनाप्शी आपको दिखा रहे हैं CBI की जो टीम है तो DCP 3PK से मिलने के लिए पहुंचने वाली है यही वो अफसर है सर, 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 यह देख सकते हैं आप सर, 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 स की हिस तरीके से इन स्टेटमेंट को रिफाइडा जाएगा उसके बाद फ्रेश स्टेटमेंट जो भी 10 की शुरूट किये जाएंगे आकक्ष्ष आपको कितने जी करीब अभी यहाँ पर 6-7 लोग पहुंचे हैं जो हमें दिखाई दे रहा है उसमें CBI के अफसर जो है नुपूर वो पहुंची है वो लीड कर रही है इस टीम को वही मुलाकात करेंगी DCP तुरू मुखे से और इसके इलावा कुछ इंस्पेक्टर्स भी थे और कुछ जो सब इंस्पेक्टर्स हैं वो भी थे CBI के जो की SIT के ही मेंबर्स हैं वो भी यहाँ पर अभी पहुंच चुके हैं और मुलाकात कर रहे हैं DCP अभी शेक्ति मुलाकात करने के लिए हाला कि documents जो है official documents मराठी में है उनका translation होगा या जो भी अब आगे procedure रहेगा लेकिन अब तक का जो investigation मुंबाई पुलिस का रहा है अब CBI उसे कैसे examine करती है और फिर उसके आगे अपना investigation कैसे शुरू करती है सबकी निगाहें अब इस बात पर है जी देखें मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि जो CBI की टीम है जो अभी जहां दिवेस हमारे सयोगी खड़े है एक टीम वहाँ पर मौझूद है लेकिन CBI हमारे जो सूतर बता रहा है CBI के कुछ और टीमें भी है वो मुंबई में मौझूद है नीरत जो कुक है उससे प पूस्ताच की जाएगी जैसा कि आपने सवाल पूछा मैं आपको बता दू CBI जो मुंबई पुलिस ने अब तक की जितनी तहकीकात की है चाहे वो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट हो चाहे लोगों से पूस्ताच हो खास कर उनसे पूस्ताच जहां बांदरा के फ्लैट में शु प्स रहेगा और शायद ही वज़ा है कि शुरुवाद CBI के टीम ने कर दी है गेस्ट हाउस में जो नीराच कूख है उससे पूस्ताच करीगी लेकिन मिनाक्षी मैं बता दू CBI पूरी तरीके से नए शिरे से इस पूरे केस को देखेगी ऐसा नहीं है कि पहले मुंबई कीपी भी रही है तो उनको अच्छा कासा अनुभाव है खासकर जो इस तरह की वारदाते होती है उनको अच्छा कासा अनुभाव है इस चीज का तो वो तमाम जो मुंबई पूलिस के पास जितने थे पोस्ट मॉटम रिपोर्ट है मौके से जो एविडेंस कलेक्ट हिए गी और हमारे जो सूतर बता रहे हैं बकाइदा इनको ये जो एविडेंस मुंबई पूलिस ने जो लिये थे इनको सीबी आई के सीफसर लैब भी एक्जामीन के लिए भेजा जाएगा भारी भरकम टीम एक्सपर्ट की फॉरेंसिक एक्सपर्ट की वो फिलहाल मौजूद है लेकिन इस साथ साथ जो लगातार पूछताच है वो भी सुरू हो गई है उसके अलावा डी सीपी से भी मुलाकात होगी जो इस पूरे केस को देख रहे थे उसके अलावा उस डी सीपी से भी जरूर पूछताच होगी जो हमारे सीबी आई के सूत बता रहे हैं जिन से रिया ने WhatsApp पर बात की थी, इस बात का खुलासा हुआ था, तो शुरुवात CBI एक्षन मोड में आई चुकी है, कल लैंड की थी मुंबई में, लेकिन आज सही पूरे एक्षन में वो CBI की टीम है, क्योंकि जिस तरीके से ये केस है, हर कोई जानना चाहता है कि इस केस का सच क्या है, क आपको पसंद आया होगा, लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले,